बच्चो एट लास लोग ने पिछले विडियो में जो का होग मैंे आप लोगों को kindergarten निकालना बताया था परम में के संख्याइं का घंगूल निकालना और सी लुए ह motherf et संख्या ठीक है तो दोशच्टी के क्या है अर्क पैस्छ नि भी खानवूल कि की थी उसह में घनमूल कैसे निकालेंगे, घनमूल का sign क्या होता है, square का sign लगा कि उपर क्या लिख जाएंगे, 3, ठीक है, तो जब पॉइंट 00008, ठीक, जब पॉइंट अटाऊगे, नीचे क्या संक्या है, 1, पॉइंट के बाद जितने नंबर ने, कितने नंबर है, एक, दो, तीन, चार, पांक, छे उतने ही 0 नीचे जाएंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांक, छे अब इन 0 का कोई मतलब नहीं है संक्या हमारे पास क्या रहेगी? 8 हमें जो घनमू निकालना है वो निकालना है 8 बटे 1, 2, 3, 4, 5, 6 एक के बाद 6, 0 अब 8 के आपने गुणान कर लो 8 के गुणान करो कि दो से भाग जाएगा फिर 4, फिर 2, फिर 2 और 8 ठीक, ती हो जाएगा हमारा घनमू दो गुणा, दो, गुणा, दो अब आपन, यह मैंने आप लोग को पिछली वीडियो मता आया था इस तरह की संक्या को हम कैसे लिखते है देको बच्चों, यहाँ पर आप 1 आ रहा है इसका मतलब 1 का जब 1 में गुणा करते है 1 का क्यूब निकालते हैं तो 1 हो गया, चिक अब यहाँ पर जितने 0 है, उसमें आप 3 का डिवाइट कर लिए यहाँ पर 6 0 है, तीन का डिवाइट करोगे तो आंसर मेला 2 यानि कि जब यहाँ दो 0 लगाओगे और इसमें 2 0 लगाओगे और इस बने के आएगे 2 0 लगाओगे तो 2, 2, 4, 2, 6 6 0 गुणा करने पर हमको यहाँ पर मिल जाएगे तो अगर 3 0 दी है, तीन का डिवाइट करोगे तो 1 आएगा तो 1, 1 के साथ 1 0 लगेगी ठीक अब इसमें क्या होगा, यह हमारा ट्रिप्ट बनाएंगे एक ट्रिप्ट हमारा यह बन गया और एक ट्रिप्ट हमारा यह बन गया तो यह होगा हमारा 2 बटे 100 आप नीचे हमारे पास 2 0 तो ऊपर दशमलब लगेगा दो अंग के बाद लगेगा लिकिन मेरे पास उपर खाली एक अंग है तो दो कैसे करेंगी इस दो के हम पीछे की तरफ एक जिरो इसके आगे एक जिरो और बढ़ा लेंगी ठीक और तब यहां से काउंट करना शुरू करेंगी एक दो दशनलों हमारा यहां पार आएगा संक्या हमारी क्या होगी पॉइंट जीरो तू यह आप ध्याने के बच्चों को कि इसको डिवाइट तो कर सकते हैं आप कुरान संक कर सकते कि बहुत लंबा हो जाएगा तो आप इस गड़े की घहराई गयात कीजिए अब जो गड़ा है वो माना कैसा घना का रहे और आपको पता है कि घन की सारी बुझाएं कैसी होती है बराबर होती है तो अमने माना इसका आंसर कैसे लिखेंगे माना घना का गड़े की बुझा बराबर एक्स ठीक यही लंबाईच होगी यही हमारी चोड़ाई होगी और यही हमारी गहराई भी होगी ठीक है तो गड़े की गहराई की बराबर होगा बराबर क्या है गड़े की गहराई ठीक अब जो गड़े का आइतन होगा वो मारा क्या हो जाएगा घना का गड़े का आयतन आप लोगों ने पढ़ा है बैच्चों कि कोई किसी घन का जो आयतन होता है वो होता है हमारा भुजा का Q ठीक, भुजा हमने मानी है X तो यह हो जाएगा हमारा X का Q ठीक, और इस गड़े का आयतन आपको कुश्चन में 13.824 दिया है तो आप यहाँ पर लिख सकते हो तो जाएगा हमारा 13.824 ठीक है तो X क्यूब बराबर हमारा आगे है 13.824 तो X की वैल्यू क्या होगी जब आप Q को यहाँ पर लेकर आओगी तो यह क्या बन जाएगा Q रूट बन जाएगा घनमूल बन जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा आगे है आगे जो हम इसको सॉल करेंगे तो यह जाएगा X बराबर घनमूल 13.824 इसके नीचे क्या दिया हुआ है 1 दिया हुआ है जाएगा बटाएगे जाएगा कितनी 0 है 1, 2, 3 तो नीचे कितनी 0 बढ़ जाएगी 1, 2, 3 ठीक अब इसको अलग-अलग कर लीजे यह हो जाएगा घनमूल 13.824 अपन यह हो जाएगा घनमूल 1000 ठीक है अब 13.824 की बढ़नखन कर लीजे जहम 13.824 बढ़नखन करेंगे यहाँ पर कर लो 13.824 इसमें लास्ट में 4 है क्योंकि तो 2 से कर जाएगा 2 का 13 में माग लगाओ 2 चिक के 12 यहाँ से एक बचेगा 1 और 818 2 निम 18 फिर 2 का 2 में लगाओगे 2 एकम 2 2 का 4 में 2 दुनी 4 फिर हम 2 से करेंगे 236 2 का 9 में 2 चौक 8 2 पंजे 10 2 चिक के 12 फिर 2 से करेंगे 2 का 3 में 2 एकम 2 तो 2 का 4 में 2 एकम 2 2 का 3 में 2 एकम 2 एक और 2 बार है फिर 2 से करेंगे 108 फिर 2 से करेंगे 54 फिर 2 से करेंगे 27 अब यह तीन से कर जाएगा 9 3 3 और 8 ठीक तक तक डिवाइट करते जब तक कि हमको 1 में ही मिल जाता ठीक है तो उपर वाली सेंटीया के गुड़ान कहाना हमारे क्या होगा यहाँ पर हम लिख लेंगे यह हो जाएंगे हमारे दो कितनी वार आया एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नौ तो दो गुड़ा दो गुड़ा दो एक तो यह डिप्लिट बना फिर दो गुणा दो गुणा दो एक ट्रिप्रेटी ये बना फिर दो गुणा दो गुणा दो एक ट्रिप्रेटी ये बना और तीन फिर तीन वारा एक दो तीन ये हमारा तीन का ट्रिप्रेट हो गया ठीक इसके बाद ये हो जाएगा घन मूल इस एक हजार को फिर से ब्रेक कर औरकने सकते pegar सेविव बाना वन रावन कर लिए अब तीन जीरो रहें एंसे डिवैट करो मैं नहीं कि मैंने ही इनक एक वनके साथ एक जिरू 410 या लगा यचा जा wackyọi इंद लेلू इसमें से क्या बाहरा जाएगा इसमें आरा दो बाहर गया। इस ट्रिप्लित मैं सिह रहे। थिन आ चूंज leading the फिर अपउन सबस्क्रण लाओ है। इस अपउन के सांपर के और हो धट्री हो जाएगा। ए तो इस तरीके से जो गड़्डे की घहराई होगी वह हमारी क्या होगी तूपैंट फोर मीटर होगी चिक हम आगे की एक साइज लेके चलते हैं एक साइज है हमारी थीडी ठीक है एक पेटी में सेब इस प्रकार रखे गए है कि प्रतेक तह की प्रतेक पंक्ती में उतने ही सेब है जितनी की उस तह में पंक्ती है मतलब अगर सफोज ही आपकी पेटी है तो पेटी के अंदर लेयर्स होती है सेब की एक लेयर ये है एक लेयर ये है एक लेयर ये है एक लेयर ये है ठीक अब इस एक लेयर का पिच्चर मैं यह मालनो एक लेयर है तो वो यह कह रहा है कि इस पेटी में जितनी लेयर हैं आगे वो क्या कह रहा है यदि तहों की कुल संख्या पंग्तियों की संख्या की समान है अगर सब्सक्राइब जैसे एक दो तीन चार लेयर दिखाएं तो हर लेयर में कितनी पंग्तियां होंगी चा चार चार हो झाल नगे एक लेयर में चारे कम चार चारे थूरब्द उल्य में 1500 में 24 तो में जब 4 लेयर लेद नी है किम मुझे सेव के संग्या कितनी चारं छोडूहेड गोड़ा निगुज निग ergःशनोबंफ है Q तो इसी प्रकार से अगर मैं तहों की संख्या X लो इसमें कितनी लेयर है X तो हर लेयर में कितनी लाइन होगी X लाइन होगी और हर लाइन में कितने सेव होगे X सेव होगे तो कुल सेव किस रंगे कितनी हो जाएगी एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स यानिकी एक्स का क्यू तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे हम यहाँ पहले लिखेंगे कि प्रश्ना अनुसार प्रश्ना अनुसार मतलब प्रश्ने के अनुसार प्रश्न में आपको यह दिया गया है कि तहों की कुल संख्या किसके बराबर है पंग्तियों की संख्या की समान है एक तहम है पंग्तियों की संख्या की समान है ठीक है और ये किस की समान है प्रतेग पंग्ति में सेबों की संख्या की समान है ये तीनों संख्या हमारे समान हमने माली क्या है एक्स मतलब अगर आपकी फाइव लेयर है तो हर लेयर में कितनी लाइन होंगी पाँच और हर लाइन में कितनी सेव होंगी पाँच अगर आपकी दस लेयर है तो हर लेयर में कितनी लाइन होंगी दस और हर लाइन में कितनी सेव होंगी दस ठीक है लेयर की संक्या किसके बराबर है हर तय में पंगतियों की संख्यां के बराबर है और प्रतेक तय में सेवों की संख्या के बराबर है। कुल सेवों की संख्या बडब हो जाएगा XQ, जिससे अम चार लेयर मानके चले थे, तो हमें सेवों की संख्या 4Q मिली थी , अगर हम X लेयर मानेंगी तो सेवों की संख्या कितनी मिल जाएगी XQ, यह, तो बच्चो मैंने आपको उपर एक्जाम्पिल लेके समझाए, इसको आ नोड़ब्बुक में नोट नहीं करेंगी यहां से आप Q&AY सम्टिंन वे मार डेंगैं तो हैंसाल वे आपको प्रतेक्ट इस तलते खम उपड़न्यक को से नकाल है तो आप यहां पर मैक्स का माल परे निकाल लेंगे क्यूब को जब यहां ले जागा तो घनमूल बन जाएगा यह हो जाएगा क्यूब रूट 1728 अब इस 1728 के आप ब्लंखन कर लीजिए दो से भाग लगाएंगे तो दो अटे सोल है एक वर दो बार है दो चिक के बार है दो च 27 2227 पिर 23 से नो फिर 13 फिर ती Moore एक चीक यहां अमारे ग्रहन दोगे कहां तक हमने एक तक को पुद्खन कर लिये जबाए वैल्यूस को यहां पर रखोगे चीक है दो कितनी बार आया एक दो तीन चार पार चीक तो दो गुड़ा दो गुड़ा दो फिर गुड़ा दो गुड़ा दो गुड़ा दो चे वार लेग लिया गुड़ा फिर तीन आया तीन बार गुड़ा तीन गुड़ा तीन गुड़ा तीन गुड़ा तीन गुड़ा त तो इसका मतलब यह हुगा कि जो हमने यह पेटी बनाई है इसमें किती लेयर है बारे और एक लेयर में किती लाइन होंगी बारा और हर लाइन में कितने सेव होंगे बारा तो इस एक लेयर में कितने सेव हुए जब एक लाइन में बारे सेव यहां है बारे सेव यहां है बारे तेह में सेवो की संख्या को यह किसकी बरावर हो जाएगी हमारी बारें गुणा बोर wysa जिरेध में की से लाइन कीचके रुआ सा कर लीजेगा जो ठीक के तो प्रतेक त्यमे से हमारी कित्ती हो गई बार लिए अब इसी प्रकार से बच्चोंडेकों कि एक पेटी में दूसर 16 आम घन के रूप में सजाब कर रखे गए हैं तो घ्याद केजिये कि पेटी में आम की कितनी ते हैं सेम यही क। सेम यही क्वेशन है बस सेव की जगह आम हो गया और इस संख्या की जगह दुछर सोला हो गया तो आप लोग इस क्वेश्चन को अपने आप करें चिक अब तीसरा क्वेश्चन देखिए कि एक संदूक में चौक के डिब्बे घन के रूप में रखे गए हैं कि कुल डिब्ब इस सब कोश्चन से सीथे क्या करना है घन मूल निकालना है तो तीसरा क्वेश्चन हम लेके चल रहे हैं कि संदूक की एक तहह में चौक कि कितने डब्बे रखे वह निकालना है थमने माना माना प्रत्येक तहकी प्रत्येक पंग्ती में चौक के डिब्बो की संख्या बराबर है एक्स तो कुल चौक के डिब्बे कितने हमारे पास हो जाएंगे सेम भही चीज है पिछले वाले कुशन की दिब्ब कुल चौक के डिब्बो की संख्या जब घन के रूप में आपने से जाकर रखा है जो इसकी हाइट होगी वो इसकी ब्रैट होगी वही सारी चीज होगी तो कुल चौक के डिब्बो की संख्या क्या हो जाएगी हमारी एक्स क्यूब के बराबर हो जाएगी पुल चॉक के डिपो की संख्य हमारे किसकी बराबर हो जाएगी एक्स क्यूब के बराबर हो जाएगी तो एक्स क्यूब बराबर चॉक के डिपो की संख्य आपको क्रिशन में दी गई है बच्चो कितनी दी गई है यहाँ पर 2744 ठीक है जो X cube की value होगी वह हमारी किसके बराबर हो जाएगी 2744 के बराबर हो जाएगी ठीक है अब आप इस cube को यहां पर ले जाए तो घंबूल बन जाएगा यह हो जाएगा 2744 अब आप इसे गुडंखन करेंगे यहां पर यह नंबर लिख लिए हमें 2744 कू से भाग लगाए दोइकम दू दूट्रीज चछ जोट और दूटनी चाट फर दोब से लगाएगा 286 सुट है और 2860 अब दूसे लगाएगे 296 दो चौकाट दूट्रीज अब 347 किसका गर ऑफ 7ज सत का और यह हमारा यहाँ पर घंपूल दो गुड़ा दो गुड़ा seit गोणा साथ गोणा साथ टिप्रिट बना लीजिए और हर टिप्रिट में से एक नमबर काल DES तो हमारी जो लेइर है इस लेइर में कितनी लाइन होगे ऐसी हमारी 14 एच positivo 34 चार पांच, छे एक दो, तीन, चार पांच, छे साथ आइक आट, नौ दस, वारे, तीरे, चार ना तो एक लेयर में या प्रतेक तह में चौक के डिब्बो की संख्या यह मारी क्या हो जाएगी चौक के डिब्बो की संख्या बराबर हो जाएगी दो जाएगी चौक के डिब्बो की संख्या तो यह तीसरा कुश्चन हमने बच्चो बता दिया अब इसके बाद देखो बच्चो चौता कुश्चन सौल कर रहे हैं आप पर चौता कुश्चन क्या कह रहा है कि एक शोरूम में काश के रंगीन घन एक दूसरे सटाकर इस प्रक रखे गए हैं कि वे गड़े गण का आकार लेते हैं विदि इस प्रकार रखे गए गनों की कुल संक्या 512 हो तो क्या तीजे कि रंगीन घ来了 की कि कितनी तहों से उक्त घंणाक्ती बनी है यहां पर हमको क्या क्या निकालनी तो की संक्या का जिसे कि ढने ई एक घन है इस तरीक मैंने पांच लिए तो पांच लेयर मेरी ऐसे होगी है ना ये पांच लेयर ऐसे हो गई पैंज ऐसे और बिस पच्चden और होगे पत्षीप 1 से पट्टीज ग Hani गया है कि इस तरीके से जो घंडीश। यह पर यह प्शूंधा आपकी ओंगी की इस तरीका को बनाने में हमने माना कि घनों तहों की संक्या बराबर है X ठीक है तो प्रस्ण के अंसार प्रस्ण के अंसार कुल घना की संक्या कितनी हो जाएगी X Q के बराबर हो जाएगी जैसे कि आपने पिछले questions में देखा था है ना तो कि अब यह एकसे यह भी एकसे एक ए तो एकट भी में घनों की संख्या होगी एकस इंटू coraz पर अशी तो इसे किती लेयर है मारे पास यह एकस लियर नहीं तो मिलेगा ऩैक च्शुल यह में यह इसके बराबर हो गया 500 बारे के क्यूब को यहाँ पर लेके आओ तो यह क्या बन जागा घंवूल तो X बराबर हो जाएगा घंवूल 500 बार ठीक अब 500 बारे के आप यह गुणनखन कर लीजे 2 से जाएगा 2 दूनी 4 2 पंगे 10 दू चिक के बारे फिर 2 से 2 वट्टे सोले 4 2 2 2 और 1 ठीक है अब यहाँ पर लिख लीजे यह ओजाएगा घंवूल 2 केतनी बारा है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो 2 गुणा 2 गुणा 2 फिर गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 और फिर गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 ट्रिपिट बना लो एक यह बना एक यह बना और एक यह बना हर ट्रिपिट में जिए एक नम्मर महा लेलो 2 गुणा 2 गुणा 2 यानिकी 8 इसका मतलब यह हुआ कि लेयर्स की संक्या कितनी होगी 8 होगी और हर लेयर में लाइनों की संक्या कितनी होगी 8 और हर लाइन बे घन कितने ही होगे ठीक तो यह एक्स हमें यह इकालना था तो आप यह लिख सकते हो कि तहों की संख्या बराबर तहों की संख्या बराबर हो गई आठ ठीक तो अब आगे वाला कुश्चन देखते हैं पाचवा कुश्चन हमारा क्या है कि प्रदानमंदरी के राश्टी रहात कोश के लिए एक विद्यार्य की एक कक्षा का प्रत्य विद्यार्ती उस कक्षा की विद्यार्ती क्योंकि संख्या के बराबर पैसे चंदे में देता है इस प्रकार यदि कुल चंदे की राश्टी इतनी है तो इस कक्षा में कुल कितने विद्यार्ती सेम यह आप दी कितना देंगे x square into x याने की x q हो गया चिक फिर उसको आप लिखके solve कर लोगे चाहिए तो मैं लिखके देखा देती इस फिफ्ट कोईशन को आप लोगों को फिफ्ट कोईशन में माना माना कक्षा में विध्यारतियों की संख्या बराबर है x ठीक तो एक विध्यारति द्वारा चंदे में दी गई राशी ये आपको कश्चन में कह रहा है किसके बराबर है विध्यारतियों की संख्या के वर्ग के बराबर है तो विध्यारतियों की संख्या हमने यह लिखी और फिर उसका कर दिया वर्ग यानि की x स्क्वेर के बराबर होगी ठीक तो एक विध्यारति तो x स्क्वेर चंदा दे रहा है कुल विद्यारती कितने है X X विद्यारती कितना देंगे X square into X याने की X cube ठीक है तो कुल चंदे की राशी कितनी हो गई कुल चंदे की राशी हो गई हमारे पास X cube और question में ये value आपको दी गई है ये value आपको question में कितनी दी गई है 15625 तो आप इस value को 1565 के बराबर कर लीजे तो फिर X बराबर क्या हो जाएगा इसको यहां ले जाएगे तो cube root बन जाएगा cube root 15625 अब इसका गण्मूल निकाल लीजेगे आपको पस विद्यारती किसें क्या आ जाएगी इस question का आप लोग बच्चो complete करिएगा ठीक अब six question देखिए गण्मूल आपको को निकालना आता है आपको निकाल सकते है six question देखिए बच्चो six question क्या है कि एक घनकार टंकी में 1331 लीटर पानी आता है यह टंकी की माब ग्याद की भीड ही 1000 लीटर पानी का आहतंग एक घन मीटर के बरामर है धिक तो पहले हम इस लिटर को वॉल्यूम में चेंज कर ले तें गन मीटर में चेंज कर ले तो आपको यहां को यह दिया गया है कि 1000 लीटर स再ocus गन मीटर के बरामर है है ना तो एक अजार एक बटे एक अजार घन मीटर ठीक तो टंकी का आयतन टंकी में कितना पानी 1331 लीटर जो 1331 लीटर है वो किसके बरावर होगा अगर एक की कोस्ट दी है और बहुत सारे की निकाल नहीं होती तो हम गणा करती है जैसे अगर एक पैन आपका पांच रुपे का है तो छे पैन कित एसी एक लीटर बरावर इतना दिया हुआ है तो 1331 लीटर का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे इसको इस पूरी संक्या से बढ़ा कर देंगे यानि एक बटे एक हजार इंटू 1331 तो क्या मिलेगा हमको 1331 बटे एक हजार घन मीटर ठीक तो यह हमारा आगया वाल्यूम आय भी घना का रवस्ति होती है उसका जो आयतन होता है वो बुजा के क्यूब के बरावर होता है ना तो हमने मान लिया माना टंकी की घना का टंकी की है ना माना घना का टंकी की बुजा बरावर एक्स चिक तो घना का माना घना का टंकी की बुजा बरावर एक्स तो टंकी का आय मतलब टंकी में कितना पानी आएगा टंकी का आयतन किसके बराबर होता है फॉर्मला भोजा का Q होता है यानिकी X का की कुछ और इसका आयतन आपने भी निकाला कितना निकाला 1331 बटे 1000 तो दॉनर वेलूस आपस में कैसी होगी बराबर होगी यह निकी X Q बराबर हो जाएगा 1331 बटे 1000 X बराबर हो जाएगा घनमूल 1331 बटे 1000 आप आप कर सकते हैं इसको है ना हम क्या करेंगे दोनों पर अलग लग निकाल घनमूल लगा देंगे घनमूल 1331 बटे घनमूल 1000 ठिक अब 1331 गुड़नफन कर लो यहाँ पर तो यह हो जाएगा हमारा 11 대 Q बे 11 से कटेगा 1121 फिर 11 से कटेगा 11 और एक ठिक यह हो जाएगा हमारा घनमूल 11 गुड़नफर 11 गुड़न गुड़ना 11 इसका forget बना लीजे अब पॉंग यह हो जाएगा घनमूल अब इसे 1000 है यहाँ पर 1 है ना एक का घंड एक होता है तो एक गुड़ा एक गुड़ा एक यह लिख लिए तीन जीरो है तीन से डवाइट कर दो बचा तीन कतिन में घा गया एक यह नहीं कि एक वन के साथ आप एक जीरो लगाऊगे फिर यह एक जीरो लगाऊगे फिर यह एक जीरो लगाऊगे फिर यह एक यहांने की एक नमबर पर छोड़के हैं यहां दशम्दा जाएगा यह लागा वन पॉइंट वन मीटर को ज्ड़ेक है तो दिढ़के की माप होगी वह क्या होगी तपा जकी की जुट यहुंहां का तंकी यह उसकी लंबाई चौड़ा फोड़ा नीविटर होगी 1.1 मीटर है